अगर हम ट्रेंड की बात करें तो ट्रेंड तो भी पॉसिटिव बनावा और देखी ये मार्केट ऐसा है जहां पर आपको हर गिरावट पर खरीदारी करनी है लेकिन एक रेंज है अगर आम उपर की तरफ देखे तो 18300 के आसपा जहां पर टॉंटी डे मुविंग आवरेज है तो आपको कम से कम 300 पॉइंट का तेजी देखने को मिले के और उसके इसमें 18600 के आपको टार्गेट सेट करने हैं तो ट्रेंड पॉजिटिव है इसलिए आपनी पॉजिशन में बने रह सकते हैं गिरावट पर खरीदारी कर सकते हैं और 18000 के स्टॉप रह सकते हैं